नमस्ते बच्चों, आज हम आठवी कक्षा के दृथी यवाशा हिंती में अंतरगत हमारा संकल्प कविता के बारे में देखेंगे है शौक यही, अर्मान ही, हम करके कुछ दिखलाएंगे, मने वाली दुनिया में हम अमरों में नाम लिखाएंगे जो लोग गरीब बिखारी है जिन पर ना किसी की छाया है हम उनको गले लगाएंगे, हम उनको सुखी बनाएंगे जो लोग बिख्त टृद क्या हैं NEEDY AND WE WILL MAKE THEM COMFORTABLE जो लोग पड़े अंधेरे में अपनी ही नहीं नजर में है उनके घर के हर कोने में उद्यम का दीब जलाएंगे For all those people who are suffering in darkness and not having enough light to study We will light the lamp of hard work in their house जो लोग हार कर बैठे हैं, उमीद मार कर बैठे हैं हम उनके बुझे दिमागों में फिर से उत्साह जगाएंगे Those people who have accepted defeat, who are not having any hope In their mind, we will light the new lamp of energy रोकों मत आगे बढ़ने दो, आजादी के रखवाले हैं हम मात्र भूमी की सेवा में अपना सर्वस्व लुटाएंगे In these lines, it is told that we will serve our country and give anything for our country हम उन वीरों के बच्चे हैं, जो धुन के पक्के सचे थे हम उनका मान बढ़ाएंगे, सचे सपूत कहलाएंगे It says that we are the sons of those great people who have shared their lives for the country So we will also make their name great This poem is written by Ram Nareesh Tripati ji उमीद है कि आप सबको यह कविता समझ में आई होगी धन्यवाद बच्चों